हेलो सिविल इंजीनियर्स, मैं राहुल कोहली आपका स्वागत करता हूँ Reinforce के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। दोस्तों, जब भी हम कोई स्ट्रक्चर की बात करते हैं, जैसे कोई रोड का स्ट्रक्चर है, चाहे हाईवे का स्ट्रक्चर है, चाहे ब्रिज का स्ट्रक्चर है या फिर किसी building का स्ट्रक्चर है, तो जो हमारा Soil होता है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है किसी भी स्ट्रक्चर के लिए। अगर Soil ख़राब होती है तो उससे क्या है, आपका स्ट्रक्चर फेलियर हो सकता है। बट अगर आपकी Soil बहुत ही अच्छी होती है तो आपका जो भी स्ट्रक्चर है उसकी लाइफ ज़्यादा बढ़ जाती है। तो दोस्तों, आज का जो सेशन है वो Soil के ऊपर कितने टेस्ट होते हैं उसके ऊपर होने वाला है। तो चलिए दोस्तों, सेशन को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि Soil में कितने तरीके के टेस्ट होते हैं और उसको किस तरीके से कौन-कौन सी मशीन उसमें यूज़ की जाती है। तो चलिए दोस्तों, सेशन को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, जो हमारे पास सबसे पहला टेस्ट आता है Soil को टेस्ट करने के लिए, वो आता है आपका, आपका एटरबर्ग लिमिट टेस्ट। इस टेस्ट में दोस्तों हमारे पास तीन तरीके के टेस्ट होते हैं। एक आपका लिक्विड लिमिट टेस्ट होता है, एक आपका प्लास्टिसिटी लिमिट टेस्ट होता है और एक आपका प्लास्टिसिटी इंडेक्स ऑफ Soil होता है। ठीक है, इस टेस्ट से दोस्तों आपको ये पता चल जाता है कि जो आपका Soil है इसमें कितना आपका लिक्विड लिमिट है या फिर प्लास्टिक लिमिट है या फिर प्लास्टिसिटी इंडेक्स ऑफ Soil है। ठीक है, तो इसमें दोस्तों आपका मेन मेन फंक्शन जो होगा उसमें क्या होगा, जैसे कि एक अगर आप Soil का सैंपल लेते हैं उसमें आपको ये पता लगाना है कि इसकी लिक्विड लिमिट क्या है। अगर आप Soil में पानी डालते जाएंगे, पानी डालते जाएंगे तो आप, उसकी एक लिमिट होगी कि इस लिमिट के बाद ये स्लरी फॉर्म में कन्वर्ट होना शुरू हो जाएगा। तो ये दोस्तों आपका लिक्विड लिमिट टेस्ट होता है। एक होता है दोस्तों plastic limit test. Plastic limit test में क्या होता है, Soil आपका कितने लेवल पे हार्ड हो रहा है, तो ये आपका प्लास्टिक लिमिट टेस्ट होता है। और प्लास्टिसिटी इंडेक्स ऑफ Soil जो होता है वो इन दोनों को कन्वर्ट करके निकाला जाता है। इस टेस्ट में दोस्तों दो तीन चीज़ों की ज़रूरत होती है। अगर आपको लिक्विड लिमिट टेस्ट निकालना है तो लिक्विड लिमिट टेस्ट के लिए दोस्तों आपको लिक्विड लिमिट डिवाइस भी लेना होगा, आपको Soil स्पेसिमेन लेना होगा, आपको मॉइस्चर केन्स की ज़रूरत पड़ेगी, आपको ग्रूव टूल्स की ज़रूरत पड़ेगी और आपको एक स्पैचुला की ज़रूरत पड़ेगी। जैसे कि आप यहाँ पर डिवाइस को देख रहे हैं, ठीक है, इसी डिवाइस के थ्रू आपको इसका लिक्विड लिमिट टेस्ट पता चल जाएगा, मतलब कि लिक्विड लिमिट उसकी Soil की पता चल जाएगी। ठीक है, तो ये जो आपका टेस्ट होता है ये आपका कम से कम एक से दो टेस्ट करवाने होते हैं 8000 क्यूबिक मीटर पे। जी हाँ दोस्तों, 8000 क्यूबिक मीटर पे। जब भी हम Soil का कहीं पर, जैसे हमारा कोई रोड बन रहा है तो वहाँ पर आपको इस टेस्ट का यूज़ करना पड़ता है। जब भी हमें उसमें वाटरिंग करना होता है तो इसमें आपका लिक्विड लिमिट टेस्ट को आप एक बार अप्लाई करके देख सकते हैं। फिर जो दूसरा टेस्ट होता है दोस्तों वो होता है आपका नेचुरल मॉइस्चर कंटेंट टेस्ट, मतलब कि आपका Soil में नेचुरल जो आपका मॉइस्चर है वो कितना पहले से मौजूद है। ठीक है, तो ये जो टेस्ट होता है दोस्तों आफ्टर कॉम्पैक्शन होता है। इसमें एक टेस्ट करना होता है आपको 250 क्यूबिक मीटर पे। ठीक है, आफ्टर कॉम्पैक्शन ये टेस्ट करना होता है और एक, एक टेस्ट करना होगा सिर्फ आपको 250 क्यूबिक मीटर पे। इसमें भी दोस्तों क्या होता है, आपको लेबोरेटरी में भी करना होता है और आपका Site पर भी किया जा सकता है, ठीक है। लेबोरेटरी में अगर करना होगा तो क्या करना होगा, आपको सॉइल का एक सैंपल ले जाके लेबोरेटरी ले जाना होगा। अगर आपको Site पर ले जाना होगा, अगर आपको Site पर इस मेथड का यूज़ करना होगा तो आपका अलग अलग टूल्स के हिसाब से आप इसका मॉइस्चर कंटेंट निकाल सकते हैं, ठीक है। ये दोस्तों आफ्टर कॉम्पैक्शन होता है, मतलब कि जो रोलिंग वगैरह करवाने के बाद आपका जो टेस्ट होता है ये वही टेस्ट किया जाता है। फिर दोस्तों जो थर्ड टेस्ट है वो होता है दोस्तों moisture content test. Moisture content test क्या होता है दोस्तों, जब भी हम कोई कॉम्पैक्शन कर देते हैं, ये है दोस्तों बिफोर कॉम्पैक्शन, ठीक है, ये है दोस्तों बिफोर कॉम्पैक्शन। ये एक से तीन टेस्ट करने होते हैं ढाई सौ क्यूबिक मीटर पर, ठीक है, एक से तीन टेस्ट करने होंगे आपको ढाई सौ क्यूबिक मीटर पर। इसके लिए दोस्तों क्या करना होगा, ये आपका ऑन Site पर भी हो सकता है, ठीक है, और लेबोरेटरी में भी हो सकता है। ऑन Site पर करने के लिए आपको इस तरीके का ये टूल चाहिए होगा। इस टूल का नाम होता है दोस्तों रैपिड मॉइस्चर किट, ठीक। इसमें दोस्तों क्या होता है, जब भी हमें कोई Soil का अगर हमें मॉइस्चर कंटेंट निकालना होता है तो उसका एक सैंपल लेना होता है। कम से कम आपको छः ग्राम का सैंपल लेना होता है, उसको यहाँ पर वेट करके छः ग्राम का सैंपल ले लेना है, ठीक है। ये आप सामने देख रहे होंगे, ये आपका एक बॉटल शेप में ये आपका किट दिख रही है। इसके ऊपर दोस्तों गेज लगा हुआ है, ठीक है। इसमें होता क्या है, इसमें तीन चार तरीके की मेटल बॉल्स लगी होती है, ठीक। आपको ये जो छः ग्राम का जो सैंपल आपने तैयार किया था, मतलब जो वेट किया था, उसको आपको इस डिवाइस में डालना है और एक स्कूप क्या है आपको कार्बोरेट का डालकर इसमें आपको शेक करना है, वर्टिकली शेक करके इसमें जो आपका मॉइस्चर कंटेंट आता है रीडिंग में, गेज रीडिंग में, वो आपको देख लेना है। दस परसेंट है, ग्यारह परसेंट है, बारह परसेंट है या पंद्रह परसेंट है, वो आपको इसमें आपका दिख जाता है, इस गेज में दिख जाता है और आसानी से आप उसका क्या है मॉइस्चर कंटेंट निकाल सकते हैं। अब ये दोस्तों किस काम में आता है, ये दोस्तों जब भी आपको कॉम्पैक्शन निकालना होता है, जैसे कि किसी Soil को आपको कॉम्पैक्ट करना है, तो इस मॉइस्चर कंटेंट से दोस्तों आपको ये पता चल जाएगा कि आपका जो Soil है अभी और कॉम्पैक्ट करना है या फिर नहीं करना है, ठीक है। जैसे कि आप किसी रोलर से आप रोलिंग करवाते हैं तो उसमें क्या होता है कि रोलिंग वाला पूछता है कि और कितना कॉम्पैक्शन, मतलब कि और कितना कॉम्पैक्ट करना है, तो ये किससे पता चल जाता है, ये मॉइस्चर कंटेंट टेस्ट से पता चल जाता है। और इस किट को बोलते हैं रैपिड मॉइस्चर किट, ठीक है। बिफोर कॉम्पैक्शन में आपको कम से कम एक से तीन टेस्ट करने होंगे, कितने, ढाई सौ क्यूबिक मीटर पर। फिर दोस्तों दूसरा टेस्ट देख लेते हैं, ये है दोस्तों dry density of compacted soil. आपको Dry Density का भी आपको Soil का टेस्ट करना होता है, ठीक है। अब दोस्तों ये क्या है, वन टेस्ट पर हंड्रेड एम एम एम्बैंकमेंट, ठीक है। जब आपका एम्बैंकमेंट होगा तो वहां पर आपको एक टेस्ट करना होगा हर सौ क्यूबिक मीटर पर, ठीक है।
अगर आपका सब ग्रेड का Soil है तो वहाँ पर आपको एक टेस्ट करना होगा किस पे, 500 से 1000 क्यूबिक मीटर पर फॉर सब ग्रेड Soil, ठीक है। एम्बैंकमेंट के लिए आपका 100 है और आपका सब ग्रेड के लिए 500 से 1000 क्यूबिक मीटर के आसपास है। ये दोस्तों क्यों किया जाता है? ताकि आपको जो आपका Soil है उसका Dry Density और वेट डेंसिटी आपको पता चल जाए, ठीक है। ये भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टेस्ट होता है, ठीक है। तो ये चार टेस्ट आपको कम से कम करवाने ही पड़ते हैं किसी भी Soil पर, ठीक है। तो आपने सबसे पहले ही देखा कि एटरबैग लिमिट टेस्ट, फिर उसके बाद नेचुरल मॉइस्चर कंटेंट टेस्ट, फिर आपने देखा मॉइस्चर कंटेंट टेस्ट और फिर आपका dry density compacted soil test, ठीक है। ये चार टेस्ट कम से कम आपको किसी भी Soil पे करवाने होते हैं। अगर आप Road का कोई कंस्ट्रक्शन करवा रहे हैं तो आपको कम से कम ये टेस्ट आने ही चाहिए। तो I hope दोस्तों आप लोगों को पता चल गया होगा कि Soil पर कितने तरीके की टेस्ट किए जाते हैं अगर आप किसी हाईवे का या फिर Road का कंस्ट्रक्शन करवा रहे हैं। तो दोस्तों अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे Reinforce के चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.